हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच में जो ये मैच खेला जाएगा इसके बारे में, फर्स्ट ओडीआई, हम इसके बारे में फुल प्रीव्यू लेके आए हैं। अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आपको इस मैच से रिलेटेड बहुत सारी इन्फो मिल जाएगी एंड आपको अपनी टीम बनाने में काफ़ी मदद मिलेगी। आप खुद से अपनी टीम बना सकते हैं, ठीक है। आपको किसी की टीम का वेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, आपको किसी की टीम कॉपी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बाकी देखो, जो भी अपडेट आएगा इस मैच से रिलेटेड, कोई इंजरी इंजरी रिपोर्ट आती है, आफ्टर टॉस की जो भी प्लेइंग इलेवन आती है, वो सारी इन्फॉर्मेशन हम आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर देते हैं बिल्कुल फ्री में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया है, ठीक है। कमेंट सेक्शन में सबसे टॉप कमेंट में ही मिल जाएगा। पिच की बात करते हैं दोस्तों, जहूर अहमद चौधरी स्टेडियम चटोग्राम का एक ग्राउंड है, ठीक है, चटोग्राम का एक ग्राउंड है। जनरली यहाँ पर वनडे इंटरनेशनल की बात करें, बीस मुकाबले खेले गए, जिसमें से तेरह मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है, सिर्फ सात मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम जीती है। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर दो सौ बारह का है। आप एक चीज़ ध्यान देंगे तो बीस मैचेस में से सिर्फ और सिर्फ एक ही बार तीन सौ प्लस स्कोर गया है। सबसे ज़्यादा नौ बार दो सौ के अंडर स्कोर रहा है एंड उसके बाद ढाई सौ से दो सौ निन्यानवे के बीच में, ठीक है। यहाँ पर रिसेंटली अगर तीन मुकाबले जो हम खेले देखें जो खेला गया है दो हज़ार अठारह से दो हज़ार इक्कीस के बीच में, तो यहाँ पे आप देखना पहले बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के बीच में बांग्लादेश ने ढाई सौ रन बनाए थे, जिम्बाब्वे ने दो सौ छियालीस बनाए थे, बांग्लादेश ने उसे चेज कर लिया था। स्पिनर्स को पाँच और पेसर्स को पाँच। यहाँ पे आप उसी तरीके से देखना बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के बीच में जिम्बाब्वे ने दो सौ छियासी बनाए, बांग्लादेश ने उसे चेज कर लिया था। स्पिनर्स ने तीन, पेसर्स ने चार। यहाँ पे आप देखना बांग्लादेश और वेस्ट इंडीज़ के बीच में वेस्ट इंडीज़ बांग्लादेश ने दो सौ सत्तानवे बनाया था, वेस्ट इंडीज़ की टीम ने एक सौ सतहत्तर पर दम तोड़ दिया था। स्पिनर्स ने दो, पेसर्स ने बारह विकेट, यानी कि दस विकेट स्पिनर तो पेसर्स ने छः, यहाँ पे इक्कीस विकेट निकाले थे। लेकिन दोस्तों ये जो मैचेज है आप देखना, यहाँ पे बांग्लादेश ने डोमिनेट किया तो बांग्लादेश के स्पिनर्स ने यहाँ पे काम किया था, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे और यहाँ पे आप देखना यहाँ पे भी बांग्लादेश ने डोमिनेट किया हुआ है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ बांग्लादेश के स्पिनर्स ने ही विकेट निकाला था। आप देखेंगे दो विकेट, क्योंकि फर्स्ट इनिंग में तो बैटिंग करी होगी वेस्ट इंडीज़ की टीम ने, सॉरी फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करी जो है वो बांग्लादेश की टीम ने बैटिंग करी है, सेकंड इनिंग में जो बैटिंग करी है वो वेस्ट इंडीज़ की टीम ने। तो सेकंड इनिंग में ही आपको स्पिनर्स का जलवा दिख रहा है, यानी बांग्लादेश की टीम अगर खेलती है तो स्पिन वो आ, करता ही करता है, और इवन अफगानिस्तान की टीम भी स्पिन पे डिपेंड रहती है। तो आप ये मत समझिएगा कि स्पिन को हेल्प नहीं है, ठीक है, स्पिन अच्छा कर सकते हैं, बारिश के कोई चांसेस नहीं है। हेड टू हेड की बात करें तो आठ मुकाबले हैं, पाँच मुकाबले बांग्लादेश ने, तीन मुकाबले अफगानिस्तान ने जीते हैं, ठीक है। रैंकिंग आप देख सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अब हम बात करेंगे, पहले हम प्लेइंग इलेवन की बात करते हैं, उसके बाद हेड टू हेड रिकॉर्ड पे आएंगे। देखो दोस्तों ये प्लेइंग इलेवन हो सकती है बांग्लादेश की। तमीम इकबाल, लिटन दास ओपन करेंगे, सेंटो मिडल ऑर्डर में, उसके बाद शकीब अल हसन है, मुशफिकर रहीम है, मोहम्मदुल्लाह आफिफ हसैन है, मेहदी हसन, तास्किन अहमद, मुस्ताफिजुर, शरीफुल इस्लाम। इसमें से इनके जो मेन गेंदबाज रहेंगे वो ये चार रहेंगे और ये है शकीब अल हसन, ठीक है, पाँचवें नंबर पे ये तीन इनके पेसर्स रहेंगे, दो इनके मेन स्पिनर्स रहेंगे। बाकी इसके अलावा अगर इनकी टीम गेंदबाजी करवाना चाहे तो ज़रूरत पड़ी तो मोहम्मदुल्लाह और फिर उसके बाद ज़रूरत पड़ी तो आफिफ हुसैन, ठीक है। इनके पास देखो तमीम इकबाल लेफ्ट हैंडर हैं, सेंटो लेफ्ट हैंडर है, शकीब अल हसन लेफ्ट हैंडर है, आफिफ हुसैन लेफ्ट हैंडर है। हो सकता है ये लोग सेंटो की जगह पे किसी अदर प्लेयर को खिला ले। इनके जो ओपन बॉलर हैं मुस्ताफिजुर रहमान, तास्किन अहमद, डेथ में मुस्ताफिजुर रहमान कंफर्म है। बाकी शरीफुल इस्लाम के ज़्यादा चांसेस है, कभी कभी तास्किन अहमद भी आ सकते हैं अगर इनमें से किसी का एक ऑफ डे रहा तो। इनके आप इंपॉर्टेंट प्लेयर्स देख सकते हैं जिसके नाम के आगे टिक लगा है। बाकी हम आगे देखेंगे हमें किस प्लेयर को कब लेना है तो वो उनके हिसाब से आपकी इंपॉर्टेंस उनको पता चलेगी। आप इनके प्लेयर वाइज पहले स्टैट्स देखना। मुशफ़िकुर रहीम जिसके नाम के आगे टिक लगा उनका स्टैट्स अच्छा है। लाइक यहाँ से देखना सैंतीस का एवरेज है मुशफ़िकुर रहीम का। रिसेंट स्कोर आप देख सकते हैं यहाँ पे स्कोरिंग चौरासी, एक सौ पच्चीस, अट्ठाईस। लिटन दास तीस का एवरेज है, इनका रिसेंट स्कोर एक शतक भी है इसमें। तमीम इकबाल सैंतीस का एवरेज रखते हैं, आप यहाँ पे इनका भी रिसेंट स्कोर देख सक, देख सकते हैं, एक शतक है। और ये लोग अभी रिसेंटली फॉर्म में भी थे, जो अभी इनका बीपीएल खत्म हुआ है। आफिफ हुसैन भी अच्छे खासे फॉर्म में थे बीपीएल में। बाकी आप इनका रिसेंट स्कोर देख सकते हैं, ओडीआई में उनतीस के एवरेज से रन एक विकेट है। नजमल हुसैन शांतो का रिसेंट फॉर्म अच्छा नहीं था, आप जो अभी खेले थे ये आ, मतलब उतना अच्छा नहीं था जिसके लिए जाने जाते हैं। ओडीआई में आठ मुकाबले में बारह ही बारह के एवरेज से ही रन बनाया, तो इसीलिए मैं कह रहा था सेंटो की जगह पे हो सकता है यासिर अली चौधरी या एम हसन जॉय को चांस मिल सकता है, क्योंकि एम हसन जॉय ने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है और एम हसन जॉय भी एक आ, मतलब टैलेंटेड खिलाड़ी है। उसके बाद यहाँ से शकीब अल हसन, मोहम्मदुल्लाह और इनके मेहदी हसन मिराज, ये तीन मेन ऑलराउंडर है। सबसे मेन शकीब अल हसन, देन उसके बाद मोहम्मदुल्लाह एंड then Mehdi Hasan Miraz bowling से, मोहम्मदुल्लाह बैटिंग से, ठीक है। इनके जो मेन बॉलर है मुस्ताफिजुर रहमान, नासुम अहमद इनके मेन स्पिनर है, तास्किन अहमद, शरीफुल इस्लाम। अब यहाँ पे आप मुस्ताफिजुर रहमान का रिसेंट फॉर्म देखना, नासुम अहमद का रिसेंट फॉर्म देखो, तास्किन अहमद का रिसेंट फॉर्म देखो, ऑन एन एवरेज एक विकेट, शरीफुल इस्लाम का आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनका रिसेंट फॉर्म यहाँ से मेहदी हसन मिराज का भी देख सकते हो। इसी तरीके से आप यहाँ पे फॉर्म्स देख सकते हो इनकी, ठीक है। मेहदी हसन मिराज थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं। इसके अलावा इबादत हुसैन है, आप इनका भी फॉर्म देख सकते हो, ठीक है। तो इनका भी ठीक ठाक फॉर्म है, लेकिन ये टी ट्वेंटीज़ में है। इसके अलावा कुछ चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करूँगा। देखो अफगानिस्तान की टीम की बात करें, अफगानिस्तान की टीम अभी नीदरलैंड से ये वनडे खेल के आ रहे थे, तो यहाँ पे आप देखना जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है, रियाज हसन ने डेब्यू मैच में पचास प्लस स्कोर किया था, टैलेंटेड प्लेयर है, तो ये अपना जगह आई थिंक ये आ, मतलब बना चुके हैं ऑलरेडी टीम में। तो रहमानुल्लाह गुरबाज और रियाज हसन ओपन करेंगे, Rahmat Shah one down, Hashmatullah Shahidi, then Najibullah Zadran, Mohammad Nabi, Gulbuddin Naib, Rashid Khan, Yamin Ahmadzai, Mujeeb Rahman और फरीद मलिक। ऐसा भी हो सकता है ये लोग अजमतुल्लाह अजमतुल्लाह उमरजाई को ये लोग खिला लें, ठीक है। ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना, अजमतुल्लाह उमरजाई, ठीक है, मैं बोल नहीं पा रहा था क्योंकि मैंने ढंग से पढ़ा नहीं था, ठीक है। तो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर्स आप इनके नाम के आगे टिक लगा हुआ देख सकते हैं। इनके जो डेथ बॉलर रहेंगे ये अहमद जाई और फरीद मलिक, बट ये लोग कभी कभी नायब को भी लेके आ जाते हैं, कभी कभी रशीद खान भी आ जाते हैं। तो ये लोग का देखो स्पिनर्स के ऊपर ये लोग थोड़ा ज़्यादा डिपेंड करते हैं, तो रशीद खान भी डेथ में आ सकते हैं, तो मैं कह नहीं सकता कुछ कंफर्म। बाकी इनकी ओपन बॉलर यही है, अहमद जाई और फरीद मलिक, कभी कभी ये लोग स्पिनर से भी ओपन करवा लेते हैं, ठीक है। इनके स्टैट्स देखते हैं। रहमानुल्लाह गुरबाज का रिसेंट फॉर्म देखना ओडीआईज में, जिसमें इन्होंने दो शतक जड़े हैं यहाँ पे, एक शतक दूसरा शतक ये रहा, लेकिन ये जो है नीदरलैंड के खिलाफ भी आया है, ये चीज़ भी थोड़ा सा ध्यान देना, टीम की स्ट्रेंथ भी देखना।
रहमानुल्लाह गुरबाज इक्यावन की एवरेज से रन बनाया ओडीआईज में, अभी तक सिर्फ छः मैच खेले हैं जिसमें तीन सौ आठ रन बनाए हैं। उसके बाद नजीबुल्लाह जदरान है, हसमतुल्लाह शाहिदी और रहमत शाह, ये इनके तीन मेन बल्लेबाज है, दो ये रिलायबल, ये एक हिटर, ठीक है। इनका तीस का एवरेज है, रिसेंट स्कोर आप देख सकते हैं, चार मैच में से एक मैच चले हैं। रसी इसके बाद शाहिदी अच्छा खासा स्कोरिंग है, चौंतीस का एवरेज है, रहमत शाह छत्तीस का एवरेज है, इनका भी आप देखेंगे एक सत्तर का, एक सत्तर का स्कोर, एक पैंतीस, एक अड़तालीस, ठीक है। इब्राहिम जदरान और रियाज रियाज हसन, देखो इब्राहिम जदरान शायद नहीं खेलेंगे, रियाज हसन पचास का इन्होंने एक ही मैच खेला उसमें पचास की एवरेज से पचास रन बनाया है। लिस्ट ए में आप देखेंगे अट्ठावन का एवरेज है, बहुत टैलेंटेड प्लेयर है, रिसेंट स्कोर आप इनका देख सकते हैं, पार्ट टाइम गेंदबाजी डाल लेते हैं ये, ठीक है। मोहम्मद नबी और गुलबदीन नाइब इनके दो मेन ये ऑलराउंडर है, जो ये फास्ट गेंदबाज है और ये स्पिनर है। रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं दोनों का, ठीक है। उसके बाद अजमतुल्लाह उमरजाई मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, सईदुल्लाह कमाल भी शायद नहीं खेले। रशीद खान मुजीब इनके दो मेन स्पिनर हैं, Mujeeb off spinner, Rashid Khan leg spinner, दोनों का आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं। उसके बाद कास अहमद शायद ना खेलें, एक बार खेले थे ये नीदरलैंड के तरफ से, नीदरलैंड के अगेंस्ट, तो यहाँ पे तीन विकेट लिया था। रिसेंट फॉर्म आप इनका देख सकते हैं। उसके बाद फजल हक फारूकी, इनमें से शायद कोई एक खेल जाए, आप जो भी खेलेगा आप देख सकते हैं इनका स्टैट्स, इनका एक मैच में एक, इनका छः मैच में पाँच, इनका सात मैच में आठ विकेट है। तो मुझे लग रहा है फरीद मलिक के ज़्यादा चांसेस है खेलने के, ठीक है। इसके अलावा इनकी टीम में कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पर इन्फॉर्म करूँगा, लिंक आपको मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया, तो जल्दी से जाके जुड़ जाइएगा। अब हम देख लेते हैं हेड टू हेड रिकॉर्ड, ठीक है। जब ये दोनों टीमें आपस में खेलती है तो किसका अच्छा रिकॉर्ड है। तो सबसे पहले हम बांग्लादेश के बैट्समैन की तरफ से देखेंगे तो तमीम इकबाल पचपन की एवरेज, देन मोहम्मदुल्लाह पैंतालीस की एवरेज, रहीम अड़तीस का एवरेज, शकीब अल हसन अड़तीस का एवरेज, लिटन दास इक्कीस का एवरेज। विकेट्स की बात करें तो शकीब अल हसन सबसे ज़्यादा विकेट सात मैच में अट्ठारह, उसके बाद तास्किन अहमद चार मैच में आठ, मुस्ताफिजुर रहमान दो मैच में चार, मोहम्मदुल्लाह सात मैच में दो। अब बांग्लादेश की अब सॉरी अफगानिस्तान की तरफ से देखें तो शाहिदी का सबसे अच्छा रिकॉर्ड है अड़तीस का, बाकी नबी ये थोड़ा एवरेज, रहमत शाह भी थोड़ा एवरेज, नजीबुल्लाह जदरान भी थोड़ा एवरेज, रशीद खान उन्नीस का एवरेज है, नायब का रिकॉर्ड ठीक ठाक है, तीन मैच में eighty nine run not out गए हैं। उसके बाद इनके बॉलिंग से बात करें तो नबी आठ मैच में बारह विकेट हैं, रशीद खान छः मैच में दस विकेट है, मुजीब रहमान छः मैच में तीन मैच में छः विकेट है, नईब तीन मैच में चार विकेट है। तो रहमत शाह ने भी कुछ मैच में बॉलिंग डाली है तो छः मैच में तीन विकेट है। तो ये इनके हेड टू हेड के रिकॉर्ड है। इस ग्राउंड पे कैसा रिकॉर्ड है, देखो अफगानिस्तान के ज़्यादातर प्लेयर इस ग्राउंड पे अभी तक तो खेले नहीं है, तो बांग्लादेश के कुछ प्लेयर्स खेले हैं जिसमें से रहीम का एक सौ तेरह का एवरेज इस ग्राउंड पे, तमीम इकबाल का बासठ का एवरेज, शकीब अल हसन का पैंतीस का एवरेज, लिटन दास चौवालीस का एवरेज। विकेट्स की बात करें तो शकीब अल हसन, मोहम्मदुल्लाह पाँच मैच में चार, मुस्ताफिजुर दो मैच में तीन। तो ये हो गया हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड, जिसमें आपने देखा जिसके नाम के आगे टिक लगा है वो इंपॉर्टेंट प्लेयर है, ठीक है। दोस्तों अब हम बात करेंगे कि कैप्टन वाइस कैप्टन कौन होने चाहिए, ठीक है। तो देखो स्मॉल लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आपके लिए सबसे अच्छे ऑप्शन है शकीब अल हसन, शकीब अल हसन के बाद रशीद खान, मेरे हिसाब से ये दो बेस्ट ऑप्शन है। तमीम इकबाल और मुस्ताफिजुर रहमान को अगर आप ट्राई करना चाहें तो ये भी एक अच्छी ऑप्शन है, क्योंकि ये तमीम इकबाल भी एक रिलायबल प्लेयर है, मुस्ताफिजुर रहमान एक रिलायबल विकेट टेकिंग बॉलर है। उसके बाद जीएल चॉइसेस में बात करें तो हम किसको आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं एज अ प्लेयर, तो आपके पास लिटन दास, नजीबुल्लाह जदरान, ये दो अच्छे ऑप्शन है क्योंकि लिटन दास को बहुत कम लोग ट्राई करेंगे और नजीबुल्लाह जदरान को भी बहुत कम लोग ट्राई करेंगे, लेकिन नजीबुल्लाह जदरान एक हिटर है। आफिफ हुसैन का फॉर्म बहुत अच्छा था, अभी रिसेंटली आपने देखा होगा जो बीपीएल चल रहा था, तो ये एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं एज अ ग्रैंड लीग में। एज अ ग्रैंड लीग आप रियाज हसन को भी मैंने इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि ये डोमेस्टिकली काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं और फर्स्ट मैच नीदरलैंड के अगेंस्ट खेला था, आठ पचास रन बनाए थे डेब्यू मैच में ही। उसके उसके बाद नैब का रिकॉर्ड हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड दोनों में बढ़िया है। वेन्यू पे मतलब सॉरी इनका रिकॉर्ड ही नहीं है, हेड टू हेड में बढ़िया है इस टीम के अगेंस्ट, तो हो सकता है इनको बहुत कम लोग ट्राई कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ इसलिए क्योंकि विकेट कीपिंग सेक्शन में भी अच्छे प्लेयर हैं, तो ये आपके लिए एक ट्रंप पिक हो सकते हैं। तास्किन अहमद का भी रिकॉर्ड अच्छा है इस टीम के अगेंस्ट। उसके बाद शरीफुल इस्लाम यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो, और नासुम अहमद और एफ मलिक, ये मलिक नहीं है मलिक हैं, ठीक है, गलती से मेरे से ये एल के के की जगह एल हो गया, तो फरीद मलिक है नासुम अहमद। अब देखो फरीद मलिक इनकी टीम अगर डेथ में बॉलिंग डाले तो ये आ सकते हैं। नासुम अहमद को भी मतलब है तो ये विकेट टेकिंग बॉलर, लेकिन क्या इनको टीम में लोग लेंगे तो बहुत मुश्किल है कि इनको लोग लेके चले, तो इस वजह से मैंने आपको बोला कि ये सब प्लेयर्स को आप लोग ग्रैंड लीग में एज अ प्लेयर्स ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। Captain vice captain grand league में आप किसे ट्राई कर सकते हैं, देखो मुशफिकुर रहीम, मोहम्मदुल्लाह, जब बांग्लादेश की टीम पहले बैटिंग करे। उसके बाद आर गुरबाज, क्योंकि इनके पिछले सात आठ मैच में दो शतक हैं। उसके बाद मुजीब और नबी, इनमें से किसी को आप ट्राई कर सकते हैं as a captain as a vice captain. और ज़रूरी नहीं जो मैंने आपको असल में बताया वो भी आप ग्रैंड लीग में as a captain vice captain try कर सकते हैं। ग्रैंड लीग चॉइसेस पे थोड़ा ध्यान देना जो मैंने आपको बताया है, ठीक है। अब हम चलते हैं टीम की तरफ। दोस्तों यदि अगर आप डी इलेवन पे खेलते हैं तो ये आपको इस मैच में भयंकर क्रेडिट प्रॉब्लम आने वाली है। और मैंने टीम बना के देखा, ऐसा नहीं कि मैं सोच रहा था कि मैं उसी पे मतलब उस जैसा वो टीम बन रहा है क्रेडिट मैच हो जाए, बट क्रेडिट वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब हम लोग टीम नहीं बना पाएंगे। आप अगर टीम बना रहे हैं तो बना के देखिएगा, आप लोग अच्छे प्लेयर्स नहीं ले पाएंगे। तो अगर आप अच्छे प्लेयर्स नहीं ले पा रहे हैं, मजबूरी में आपको दो तीन प्लेयर लेने पड़ रहे हैं, तो वो गेम फिर लक पे चला जाता है। तो लक पे खेलने से अच्छा है कि आप लोग ना ही खेलें या स्किप कर दें। तो यदि आप डी इलेवन के यूज़र हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप लोग स्किप कर सकते हैं या ग्रैंड लीग पे खेल सकते हैं, या फिर भी अगर आपको खेलना है तो हम लोग यहाँ पे आपको प्लेयर्स की नॉलेज, एक एक प्लेयर की नॉलेज सेक्शन वाइज दे ही देंगे, आप लोग अपनी टीम बना सकते हैं। चूँकि देखो आ, हम लोग अभी माई फैब पे टीम बना रहे हैं तो यहाँ पे क्रेडिट का इशू नहीं होता है और एंट्री फीस वगैरह भी यहाँ पे कम है। अगर आप साइनअप करना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल पे आपको लिंक हम दे ही देते हैं, वहाँ से आप जाके साइनअप कर सकते हो। और यहाँ पे क्रेडिट का इशू उतना नहीं है। हालांकि ये देखो क्रेडिट के अलावा भी ये गेम बहुत अच्छा है, अगर आपको क्रेडिट इशू नहीं भी होता है ना, आ, मतलब क्रेडिट इशू नहीं भी होता है तो भी ये गेम मतलब वैसे बहुत रिस्की है, क्योंकि यहाँ पे एवरेज प्लेयर्स बहुत ज़्यादा हैं और कोई भी परफॉर्म करेगा तो आपकी टीम एवरेज कर जाएगा, तो ये चीज़ है। बट क्रेडिट का प्रॉब्लम भी और फिर प्लेयर्स की भी मतलब चूज़ करने का तरीका जो भी एवरेज, अगर सब कुछ ही हम लोग को मजबूरन मजबूरी में करना पड़ रहा है तो फिर वो चीज़ें लक पे चली जाती है। इसलिए मैंने कहा कि डी इलेवन पे आप लोग इस मैच को स्किप कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पे भयंकर क्रिकेट प्रॉब्लम है। देखो मुशफ़िकर रहीम, चाहे इनकी टीम फर्स्ट बॉल, देखो टीम स्ट्रेंथ की बात करें तो बांग्लादेश एक स्टेबल टीम है, बट जो हम बात करें यदि अफगानिस्तान की टीम तो वो एक बहुत अच्छी साइड है। उनके पास बॉलिंग डिपार्टमेंट भी काफ़ी अच्छा है, रशीद खान, मुजीब हैं, बैटिंग से शाहिदी, रहमत शाह, गुरबाज भी हैं, तो ऐसा नहीं कि वो टीम स्ट्रांग नहीं है, ठीक है, वो टीम भी स्ट्रांग है। तो छः पाँच का कॉम्बिनेशन आपके लिए चलेगा। और कहीं ना कहीं देखो मुशफ़िकर रहीम पाँचवें नंबर पे अगर बल्लेबाजी करने आते हैं तो उनकी बल्लेबाजी आना भी तय है, खासकर इनकी टीम अगर फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी करे तब तब इनको ही लेंगे। सेकंड इनिंग में आप लिटन दास को ले सकते हैं, वैसे कीपिंग जो है शायद मुशफ़िकर रहीम ही करें। रहमानुल्लाह गुरबाज नो डाउट बहुत बेहतरीन प्लेयर, वनडे में दो शतक भी जड़ चुके हैं, एक नीदरलैंड के खिलाफ और एक 127 का इनका स्कोर भी है, यानी दो शतक है, सिर्फ छः सात मैच खेले हैं, ज़्यादा मैच नहीं खेले हैं, ठीक है। तो बहुत बढ़िया प्लेयर है, ओपन करेंगे, कीपिंग भी करेंगे, आप लेना चाहें बिल्कुल ले सकते हैं। मेरी टीम में जगह नहीं बन पाई है क्योंकि मैं ऑलराउंडर के ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। लिटन दास अगर मुशफ़िकर रहीम की जगह आपको लेना है तो इनकी टीम अगर चेस करेगी तब आप लिटन दास को ले सकते हो। हालांकि लिटन दास का उतना अच्छा रिकॉर्ड तो अभी तक इन्होंने एक आध पारी को छोड़ दें तो उतना अच्छा इन्होंने वनडे क्रिकेट में नहीं खेला है, बट अभी रिसेंटली बांग्लादेश प्रीमियर लीग में अच्छी फॉर्म में थे, ठीक है, मतलब वो भी अच्छी फॉर्म में क्या, थोड़े इनकन्सिस्टेंट तो रहे ही थे, उस टाइप का फॉर्म नहीं जिस टाइप के जाने जाते हैं, बट फिर भी ओडीआई है तो अपने आप को समय दे सकते हैं, टाइम निकाल के वो बड़ी पारी भी कर सकते हैं, ठीक है। तमीम इकबाल मस्ट have pick, सबसे रिलायबल बल्लेबाज बांग्लादेश के, कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए भी आप लोग सोच सकते हो। उसके बाद रहमत शाह शाहिदी और नजीबुल्लाह जदरान, ये तीन ऑप्शन है। देखो अफगानिस्तान की तरफ से ये दो रिलायबल बल्लेबाज हैं, मतलब टिक के बल्लेबाजी करते हैं, भरोसेमंद बल्लेबाज हैं। मोस्ट ऑफ द टाइम आपको तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर इस टाइप की स्कोरिंग ये लोग करके देंगे डबल डिजिट में। और उसके बाद रहमत शाह पार्ट टाइम गेंदबाजी भी डाल लेते हैं, गेंदबाजी डालने का कंफर्म नहीं है यहाँ पे। हशमतुल्लाह शाहिदी और रहमत शाह ने दोनों ने बहुत अच्छा किया था अभी नीदरलैंड के अगेंस्ट ओडीआई में। नजीबुल्लाह जदरान तीन मैच में से एक मैच में चले थे, लेकिन नजीबुल्लाह जदरान का जो खेलने का जो वो है नेचर है वो थोड़ा अटैकिंग रहता है, वो एज अ फिनिशर खेलते ही हैं। तो आप देखो बल्लेबाजी तो इनकी दोनों तरफ से आनी है, चाहे फर्स्ट बल्लेबाजी हो चाहे सेकंड बल्लेबाजी हो, तो आप इनको अपनी टीम में लेना चाहें ले सकते हैं, मैंने नहीं लिया हुआ है। नजमल हुसैन सेंटो खेलेंगे भी तो थोड़े एवरेज प्लेयर है ओडीआई के हिसाब से। आफिफ हुसैन का फॉर्म अच्छा था, यहाँ पे हो सकता है यासिर अली चौधरी या एम हसन में से किसी को चांस मिल जाए, जिसको भी चांस मिले, दोनों बहुत टैलेंटेड बल्लेबाजी है, थोड़ा संयम से खेलते हैं, ये थोड़ा अटैक करके खेलते हैं, ठीक है। तो जिसको भी चांस मिलता है आप ग्रैंड लीग में ही ट्राई करना। रियाज हसन डोमेस्टिकली बहुत अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, फिफ्टी एट का एवरेज है, और एक मैच डेब्यू किया था नीदरलैंड के अगेंस्ट, वहाँ पचास रन भी बनाया था, ओपन करते हैं तो ग्रैंड लीग के एक अच्छे प्लेयर हैं एज अ पंत पिक, ठीक है। शकीब अल हसन एक मस्ट have pick, Mohammad नबी भी मैं कहूँगा एक मस्ट have pick है। रीज़न क्या है कि देखो दोनों बल्ले और गेंद दोनों से परफॉर्म करेंगे, दोनों सीनियर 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 खिलाड़ी हैं। और एक बात और, कैप्टनसी मटेरियल है शकीब अल हसन।
और महमूदुल्लाह की बात करें, थोड़ा नीचे बल्लेबाजी करने आते हैं अगर ये, तो इनकी टीम चेज कर रही है, तब आप इनको हटा के यहाँ से आप लिटन दास को ले सकते हैं, या फिर आप चाहें तो रहमानुल्लाह गुरबाज को ले सकते हैं, या फिर एक एक्स्ट्रा बॉलर ले सकते हैं। यदि ये छठे नंबर पे मेंशन हुए, छठे सातवें पे इनकी टीम चेज कर रही है और हो सकता है इनकी बॉलिंग कराने के भी ज़्यादा चांसेस ना हो, फिर तीन से चार ओवर ही डाले, ठीक है। तो उस सिचुएशन में अगर इनकी टीम पहले बल्लेबाजी करे तब तो इनको लेके ही चलना है। उसके बाद देखो यहाँ पे गुलबदीन नाइब, ये एक डिफरेंशियल पिक हो सकते हैं। अगर इनकी टीम से सिर्फ एक पेसर या दो पेसर खेल रहा है और उनका दिन खराब रहा, उनका धुनाई हो गया, तो हो सकता है ये आपको डेथ में भी गेंदबाजी करते हुए दिख जाए गुलबदीन नायब, ठीक है। और थोड़ी सी बल्लेबाजी भी कर लेंगे तो एक डिसेंट ऑलराउंडर है, नो डाउट अच्छी चॉइस है, थोड़ा सा डिफरेंशियल पिक रहेगा। यदि आपको अगर नहीं लेना है मोहम्मदुल्लाह तो यहाँ पे गुलबदीन नायब को भी ले सकते हैं, ठीक है। मैंने मेहदी हसन मिराज को लिया हुआ है। देखो मेहदी हसन मिराज एक टैलेंटेड ऑलराउंडर है, विकेट टेकिंग बॉलर भी है, ऑफ स्पिनर है। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कुछ रन बना ले प्लस कुछ विकेट्स भी लेके चले जाएंगे, ठीक है। तो मैंने इनको इसलिए भी लिया हुआ है। अजमतुल्लाह उमरज़ई और शाहिदुल्लाह कमाल मोस्ट प्रोबेबली नहीं खेलेंगे, खेलेंगे तो अजमतुल्लाह उमरज़ई काफ़ी टैलेंटेड है। उसके अलावा कुछ भी चेंज होगा मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Rashid Khan, Mustafizur Rahman must have pick है, इवन मुजीब भी मस्ट have pick है। रीजन देखो, रशीद खान अपनी टीम के लिए हिटिंग भी कर सकते हैं plus wicket taking bowler. Mustafizur एक विकेट टेकिंग बॉलर हैं, आप सभी को पता है किसी भी इनिंग में इनकी टीम गेंदबाजी डाले, स्विंग के लिए जाने जाते हैं, स्टार्टिंग ओवर्स में इनिशियल मूवमेंट जो मिलता है उसका भरपूर फायदा उठाते हैं और डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं तो वहाँ भी विकेट निकालने के चांसेस अच्छे खासे रहते हैं। मुजीब रहमान सामने वाली टीम में वैसे भी लेफ्ट हैंडर अच्छे खासे रहते हैं और मुजीब रहमान एक विकेट टेकिंग स्पिनर है, इनको भी मैंने लिया हुआ है। अब देखो यदि बांग्लादेश की टीम पहले बॉलिंग करती है तो मोहम्मदुल्लाह या मेहदी हसन मिराज की जगह पे आप लोग यहाँ पे शरीफुल इस्लाम को ले सकते हैं और आप लोग मेहदी हसन मिराज की जगह गुरबाज को ले सकते हैं। ये ये चेंज आप कर सकते हैं। नासुम अहमद भी एक ठीक ठाक ऑप्शन रहेंगे, विकेट टेकिंग बॉलर हैं। आप लोग शरीफुल इस्लाम यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करे, नासुम अहमद यदि इनकी टीम सेकंड बॉलिंग करे, तब आप इनको इस केस में ट्राई कर सकते हैं। कास अहमद शायद नहीं खेलेंगे। तास्किन अहमद को अगर आपको लेना है तो ये बीच के ओवर्स में अपने ओवर्स कंप्लीट कर जाते हैं, बट इस टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड अच्छा है इनका, तो आप लोग ट्राई करना चाहे कर सकते हैं। बट मैंने इन लोगों को उतना ज़्यादा ट्राई नहीं किया है क्योंकि मैं ऐसे प्लेयर्स के ऊपर ज़्यादा गया हूँ जो बैट और बॉल दोनों से कंट्रीब्यूट करे, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया छः और पाँच का कॉम्बिनेशन बनाना, किसी भी टीम के फेवर में टीम मत बनाना, क्योंकि देखो वैसे बांग्लादेश की टीम तो है तो स्ट्रांग, लेकिन फिर भी अफगानिस्तान की टीम उनको हराने का दम रखती है, ठीक है। तो ये एक तरफा टीम मत बनाना, इसलिए मैंने इन दोनों को नहीं लिया हुआ है। हाँ, यदि बांग्लादेश की टीम पहले बॉलिंग करती है तो शायद मैं शरीफुल इस्लाम को मोहम्मदुल्लाह या मेहदी हसन मिराज की जगह पे ले जाऊँ। बाकी नीचे फरीद मलिक एक अच्छे ऑप्शन है जो मुझे लग रहा है अगर खेल गए तो डेथ में आ सकते हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है ये भी, ठीक है, तो ध्यान रखना। तो दोस्तों अभी के लिए ये टीम हो रही है जहाँ पे कप्तानी मैंने दी है शकीब अल हसन को, वाइस कप्तानी रशीद खान को। आपके पास तमीम इकबाल अच्छे ऑप्शन है, आप आप चाहें तो थोड़ा सा नबी के ऊपर ध्यान दे सकते हैं यदि आपको इनको बनाना है, या मुस्ताफिजुर रहमान यदि इनकी टीम पहले बॉलिंग करे तो, ठीक है। अब मैंने जैसे आपको बताया मोहम्मदुल्लाह और मेहदी हसन मिराज, इनकी जगह पे मैं चाहूँ तो गुरबाज को और इनके जगह पे चाहूँ तो शरीफुल इस्लाम को ले सकता हूँ। तो ये चीज़ें मैं टॉस के बाद आपको क्लियर करके बता दूंगा। अभी तो मैंने इनको लिया हुआ है जो बैटर बॉल दोनों से परफॉर्म करेंगे।
थोड़ा सा बैटिंग पोजीशन देखेंगे, टॉस देखेंगे, तो जिस तरीके से मैंने आपको समझाया उस तरीके से सिलेक्शन करेंगे, ठीक है। बाकी जो भी अपडेट होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करूंगा, लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में दे दिया गया। कमेंट सेक्शन में टॉप पे आपको कमेंट मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल का, तो वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो, आपको थोड़ी भी इन्फो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ एक लाइक का बटन जरूर दबाना, क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत मोटिवेट करता है। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक यू।